नमस्कार दोस्तों, Vikram Competition Classes में आपका स्वागत है। आज हम लोग पढ़ेंगे percentage का आगे का क्वेश्चन। अभी हम लोग ने दो वीडियो पढ़ चुका है। पहला क्लास में हम लोग बेसिक पढ़े थे और सेकेंड वीडियो में हम लोग कुछ क्वेश्चन किए थे। अब हम लोग आगे का क्वेश्चन देखते हैं। जैसे आगे का क्वेश्चन अगर हम पढ़े, क्वेश्चन दिया हुआ है, चावल के मूल्य में 20% की वृद्धि हो जाती है जिससे खपत 10% कम हो जाता है, तो खर्च पर क्या प्रभाव पड़ा। Price of rice increase by 20% then consumption reduced by 10%, find the effect on expenditure. चलिए देखिए, इससे रिलेटेड हम लोग पिछला क्लास में क्वेश्चन पढ़ चुके थे। आज क्वेश्चन क्या दिया है, क्वेश्चन बोला कि चावल के मूल्य में 20% की वृद्धि हो जाती है, प्राइस 20% बढ़ जाता है, प्राइस क्या बोला 20% बढ़ जाता है, जिससे खपत 10% कम हो जाता है। यानी कि इस बार हम लोग को कंजम्पशन दिया है कि खपत में क्या हुआ, 10% का कमी आ जाता है। तो हमसे पूछा कि बताइए एक्सपेंडिचर पर क्या इफेक्ट पड़ेगा। क्वेश्चन दिया है कि प्राइस 20% बढ़ गया, कंजम्पशन 10% कम हो गया, तो पूछा कि एक्सपेंडिचर पर क्या इफेक्ट पड़ेगा। पिछला क्लास जब हम लोग पढ़े थे तो उसमें सिर्फ एक ही percentage दिया हुआ रहता था, यानी कि प्राइस दिया हुआ रहता था और कंजम्पशन के बारे में पूछा जाता था। इस बार हम लोग को प्राइस के बारे में भी दिया है, कंजम्पशन के बारे में भी दिया है और पूछा क्या है, एक्सपेंडिचर के बारे में। चलिए तो पहले हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। देखिए एक तरीका हम लोग पढ़े थे इसका बेसिक, यानी कि जो सौ सौ मान करके बना लेते थे। अब इसे हम लोग डिटेल में नहीं समझेंगे, डिटेल में बनाना हो तो आप लोग ट्राई कीजिएगा, बन जाएगा। अभी हम लोग डायरेक्ट तरीका समझेंगे जो हम लोग पिछला क्लास में पढ़े थे। जैसे एक कॉन्सेप्ट हम लोग पढ़े थे कि प्राइस इंटू कंजम्पशन बराबर क्या होता है, एक्सपेंडिचर। नीचे लिखते हैं पुराना वाला, ऊपर लिखते हैं नया वाला। प्राइस का अगर बात करें तो प्राइस हम लोग मानते हैं 100, नीचे क्या होता है पुराना वाला। तो मान लिया प्राइस 100 है, 20% बढ़ गया तो नया वाला कितना हो जाएगा 120। पहले प्राइस 100 था, 20% बढ़ गया तब कितना हो गया 120। इंटू कंजम्पशन, मान लिए पहले का कंजम्पशन 100 था और अभी क्या हुआ कंजम्पशन 10% का कमी आ गया, मतलब पहले 100 था 10% कम हो जाएगा तो कितना हो जाएगा 90 हो जाएगा। प्राइस पहले 100 था, 20% बढ़ गया 120, कंजम्पशन पहले 100 था 10% कम हो गया 90। प्राइस इंटू कंजम्पशन बराबर क्या होता है एक्सपेंडिचर। मान लीजिए पहले का एक्सपेंडिचर 100 था और अभी का एक्सपेंडिचर देखिए, अभी का हम लोग का एक्सपेंडिचर नहीं दिया हुआ है, नहीं दिया है तो मान लेते हैं एक्स। प्राइस इंटू कंजम्पशन बराबर एक्सपेंडिचर, नीचे लिखते हैं पुराना वाला, ऊपर लिखते हैं नया वाला। सॉल्व करेंगे इसे तो ये दो जीरो से ये दो जीरो खत्म, ये एक जीरो से एक जीरो खत्म, ये एक जीरो से ये एक जीरो खत्म। तो x बराबर कितना आ जाएगा, तो x बराबर आ जाएगा नौ गुना बारह, यानी कि बारह नवा एक सौ आठ।
एक्स का वैल्यू कितना आ गया एक सौ आठ, एक्स का वैल्यू आ गया एक सौ आठ। अब ध्यान दीजिए, हम बोले पहले कितना था, यानी कि पुराना वाला कितना था सौ, और अभी जो नया वाला एक्स, एक्स कितना आ गया एक सौ आठ। पुराना वाला सौ था, नया वाला एक सौ आठ हो गया, इसका मतलब ज़्यादा हो गया। सौ था एक सौ आठ हो गया, सौ से अगर एक सौ आठ हो जाता है तो कितना ज़्यादा हो जाएगा, तो बोलेंगे आठ परसेंट इंक्रीज हो जाएगा, यानी आठ परसेंट बढ़ जाएगा। खर्च में क्या हुआ तो आठ परसेंट बढ़ गया। ये एक तरीका सीखे थे। फिर इसका एक और तरीका हम लोग सीखे थे रेशियो मेथड वाला। रेशियो में क्या करते हैं तो सबसे पहले हम लोग फ्रैक्शन को सॉल्व करते हैं, यानी कि इस फ्रैक्शन को अगर सॉल्व करेंगे तो कितना जाएगा ट्वेंटी परसेंट के लिए क्या होता है वन बाई हंड्रेड। सॉल्व करेंगे तो बीस से ये कट जाएगा, बीस पच्चीस सौ, कितना जाएगा वन बाई फाइव। ये दस परसेंट को जब सॉल्व करेंगे तो दस परसेंट के लिए वन बाई हंड्रेड सॉल्व करेंगे, ये एक जीरो से एक जीरो खत्म, यानी कितना जाएगा वन बाई टेन। चलिए तो हम बोले कि यहाँ से हम लोग ये एक तरीका सीख चुके हैं। अब हम लोग सीखते हैं रेशियो वाला, यानी कि जैसे हम बताएँ कि प्राइस, प्राइस क्या हुआ तो प्राइस बीस परसेंट बढ़ गया। बीस परसेंट का बनने का मतलब है कि पहले यदि पाँच था तो अब क्या हुआ बीस परसेंट बढ़ गया। बीस परसेंट मतलब कितना एक, तो पहले पाँच था एक बढ़ गया तो कितना हो जाएगा छः। कंजम्पशन का अगर बात करें तो कंजम्पशन देखिए कि पहले कितना था दस, और अभी क्या हुआ तो दस परसेंट कम हो गया। दस परसेंट का मतलब कितना एक, यानी पहले दस था एक कम हो गया तो कितना हो जाएगा नाइन। देखिए ध्यान दीजिए, गलती से हम लोग ऐसा नहीं करेंगे कि प्राइस का उल्टा कंजम्पशन कर देंगे। वो तभी करते थे जब एक्सपेंडिचर कांस्टेंट रहता था, यानी कि एक्सपेंडिचर में कोई चेंज नहीं रहता था। लेकिन इस बार हम लोग को प्राइस भी दिया हुआ है, कंजम्पशन भी दिया हुआ है, एक्सपेंडिचर पूछा है, तो ये उल्टा नहीं कर देंगे। उल्टा तभी करेंगे, रिवर्स तभी करेंगे जब एक्सपेंडिचर मेरा कांस्टेंट हो। अभी कांस्टेंट नहीं है इसलिए इसे क्या किया लिखना पड़ा कि बीस परसेंट यानी कि पाँच से छः हो गया, दस परसेंट कम हुआ मतलब दस से नौ हो गया। अब हम लोग जानते हैं कि प्राइस इंटू कंजम्पशन बराबर क्या होता है एक्सपेंडिचर। तो पाँच गुना दस, पाँच गुना दस कितना हो जाएगा पचास, छः गुना नौ कितना हो जाएगा चौवन। यानी कि पहले का जो एक्सपेंडिचर था वो पचास था और अभी का जो एक्सपेंडिचर है वो कितना है चौवन। पहले खर्च पचास का था, अब हो गया चौवन, तो कितना ज़्यादा हो गया चार ज़्यादा हो गया। और ये किस पे ज़्यादा हुआ पहले वाला से। पहले वाला का कहाँ लिखेंगे नीचे। हमने पहले पचास का खर्च होता था, अब चौवन का खर्च हो रहा था, कितना बढ़ गया चार। और ये चार बढ़ा कहाँ से पहले वाला से, पहले वाला का लिखेंगे नीचे। ये बन गया फ्रैक्शन। और pratishat के लिए क्या करते हैं सौ से गुना करके सिंबल लगा देते हैं। पचास से काट देंगे, पचास से पचास दूना सौ कितना जाएगा चार गुना दो आठ परसेंट। कितना जाएगा चार गुना दो आठ परसेंट। और देख रहे हैं कि पहले पचास था चौवन हो गया, ज़्यादा हो रहा तो percentage क्या कहलाएगा इंक्रीज कहलाएगा, यानी कि वृद्धि कहलाएगा। चलिए ये दो तरीका हम लोग पढ़ लिए हैं। एक और इसमें हम लोग फार्मूला सीखेंगे। फार्मूला क्या है थोड़ा सा पहले उसको समझाते हैं और फिर उस पर बेस्ड हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे।
चलिए इस क्वेश्चन को हम लोग दो तरीका से सीख चुके हैं। एक और हम लोग कॉन्सेप्ट सीखते हैं, यानी कि एक फार्मूला है। फार्मूला क्या है, तो एक फार्मूला है x plus y plus x into y divide by hundred. चलिए फार्मूला है x plus y plus x into y divide by hundred. तो सबसे पहले हम लोग इस फार्मूला को समझते हैं और फिर इसका यूज कब करना है वो समझेंगे। तो फार्मूला में देखिए हम लोग को दो वेरिएबल दिया है, एक एक्स है और दूसरा वाई है। तो एक्स कहने का मतलब है कि पहला percentage, जैसे पहला परसेंट क्या दिया है बीस परसेंट, वाई कहने का मतलब है दूसरा परसेंट, दूसरा परसेंट क्या दिया हुआ है दस परसेंट। तो एक्स हो गया पहला परसेंट, वाई हो गया दूसरा परसेंट, फिर ये एक्स पहला परसेंट, वाई हो गया दूसरा परसेंट। देखिए अब यहाँ पे सिंबल का ध्यान दीजिए कि अगर इंक्रीज करे वृद्धि यानी कि बढ़ेगा तो साइन देंगे प्लस का, लेकिन अगर घटे डिक्रीज हो जाए तो साइन देंगे माइनस का। सबसे पहले फॉर्मूला समझिए कि फॉर्मूला में ये एक्स वाई है क्या, तो एक्स है पहला percentage, वाई है दूसरा percentage, और जब भी बढ़ेगा प्लस और घटेगा तो माइनस। चलिए जैसे अगर हम बोले कि ये हम लोग देख लिए ये पहला percentage है और ये दूसरा percentage है, तो हम लोग देख लें कि ये एक्स और वाई का वैल्यू समझ गए कि एक्स क्या है पहला, वाई क्या है दूसरा। ये भी समझ चुके हैं कि बढ़ेगा तो सिंबल देंगे प्लस का, घटेगा तो सिंबल देंगे माइनस का। अब दूसरा कॉन्सेप्ट, पहले हम बोले इस फॉर्मूला को समझ चुके हैं कि एक्स वाई है क्या। अब इसमें हम बताएं कि इस फॉर्मूला का यूज तभी करेंगे जब ये दो कंडीशन को फॉलो करेगा। इस फॉर्मूला का यूज तब करेंगे जब दो कंडीशन फॉलो करेगा। कंडीशन क्या है तो पॉइंट करके लिख लीजिएगा। पहला कंडीशन है कि percentage वैल्यू सिंपल होना चाहिए। सिंपल कहने का मतलब है कि जैसे दस परसेंट, बीस परसेंट, तीस, चालीस, बारह, ग्यारह, पंद्रह इस प्रकार से होना चाहिए, फ्रैक्शन में नहीं होना चाहिए। तो पहला कंडीशन क्या बताया कि percentage वैल्यू सिंपल होना चाहिए। और दूसरा कंडीशन, दूसरा कंडीशन ध्यान रखिएगा कि जब भी टोटल पे इफेक्ट पड़े, यानी कि टोटल हमसे पूछा जाए, तभी इस पे यूज करेंगे हम लोग, तभी इस फार्मूला का यूज करेंगे। क्या बताए हम, बताए कि पहला percentage वैल्यू सिंपल हो। सिंपल कहने का मतलब दस, बीस, तीस इस प्रकार से, फ्रैक्शन में नहीं होना चाहिए। और दूसरा कंडीशन कि टोटल पूछा जाना चाहिए। अब टोटल क्या है तो ये थोड़ा सा समझिए। जैसे हम लोग जानते हैं कि प्राइस इंटू कंजम्पशन बराबर क्या होता है, एक्सपेंडिचर होता है। तो जब ये दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं प्राइस और कंजम्पशन को, तो ये क्या बनता है, टोटल बनता है। यानी कि ये दोनों का प्रोडक्ट, प्राइस और कंजम्पशन का जो प्रोडक्ट है, यही ये क्या है, टोटल है। तो जब भी हमसे इस फार्मूला में यूज करेंगे तब करेंगे जब दो कंडीशन फॉलो करेगा। पहला जब percentage वैल्यू सिंपल हो, और दूसरा जब टोटल पूछे। टोटल कहने का मतलब कि ये एक्सपेंडिचर जब पूछे, ये दोनों का मल्टीप्लाई जब तीसरा चीज़ पूछे तब हम लोग सॉल्व करेंगे इसको। अगर मान लीजिए प्राइस पूछे तो हम लोग को नहीं बनाना है, अगर कंजम्पशन पूछे तो नहीं बनाना है। जब एक्सपेंडिचर पूछे यानी कि दो चीज़ का प्रोडक्ट अगर तीसरा चीज़ पूछता है तभी उस फार्मूला का यूज करेंगे।
चलिए अब क्वेश्चन को देखिए, इस क्वेश्चन को हम लोग सोल्व कैसे करेंगे। हम लोग इस फॉर्मूला का यूज तब करेंगे जब दो कंडीशन फॉलो करना चाहिए। पहला percentage वैल्यू सिंपल होना चाहिए। देखिए बीस परसेंट दस परसेंट, percentage वैल्यू सिंपल है। दूसरा कंडीशन टोटल पूछा जाना चाहिए। टोटल कहने का मतलब कि प्राइस इंटू कंजम्पशन बराबर एक्सपेंडिचर, ये टोटल है। और देखिए पूछा भी क्या है, एक्सपेंडिचर, यानी ये पूछा है, टोटल पूछा है, तो हम लोग इस फॉर्मूला का यूज कर सकते हैं। चलिए अब इसका यूज करते हैं। जैसे अगर पहला percentage देखें तो पहला वाला क्या हुआ है, बीस परसेंट बढ़ा है, यानी कि इंक्रीज हुआ है, तो पहला वाला बीस बढ़ गया, यानी कि यहाँ पे क्या लिखे, प्लस का बीस। ये वाला जो है आगे प्लस लिखे ना लिखे कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो पहला वाला क्या हुआ, पहला वाला बीस परसेंट बढ़ गया, यानी कि प्लस बीस। दूसरा वाला देखते हैं तो दूसरा वाला क्या हुआ, दस परसेंट कमी हो गया, कमी हो गया यानी कि माइनस। हम बोले अगर बढ़ता है तो प्लस लिखते हैं, लेकिन घटता है तो माइनस। तो इस सिंबल की जगह पे क्या लिखेंगे, माइनस, क्योंकि दूसरा वाला क्या हो रहा है, घट रहा। बढ़ेगा तो प्लस लिखेंगे, घटेगा तो माइनस। तो यहाँ पे दूसरा वाला घट रहा है इसलिए माइनस का सिंबल दिए, कितना हो जाएगा, दस। फिर देखिए पहला वाला बढ़ रहा था इसलिए प्लस इंटू दूसरा वाला घट रहा है इसलिए माइनस, और बटा में सौ। पहला बढ़ा प्लस बीस, दूसरा घट गया माइनस दस, पहला बढ़ा प्लस बीस इंटू दूसरा घट गया माइनस दस बटा में सौ। सोल्व करेंगे, ये एक जीरो से ये एक जीरो खत्म, ये एक जीरो से ये एक जीरो खत्म, तो बीस माइनस दस कितना हो जाएगा, दस। और देखिए प्लस इंटू माइनस, तो प्लस इंटू माइनस क्या होता है, माइनस दो गुना एक कितना हो जाएगा, दो। तो दस में से दो चला गया, कितना बचेगा, आठ परसेंट। दस में से दो जाएगा आठ। इसके आगे कुछ नहीं है, यानी कि सिंबल क्या कहलाएगा, वो प्लस का है। इसके आगे कुछ नहीं है तो सिंबल क्या है, प्लस। और प्लस जब भी रहे तो क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा, यानी कि बढ़ जाएगा। प्लस होगा तो इंक्रीज यानी बढ़ जाएगा, और यदि ये माइनस में आता तो माइनस में क्या कहलाता, डिक्रीज यानी कि कमी कहलाता। मतलब बढ़ेगा अगर सिंबल आगे कुछ नहीं यानी कि प्लस है, प्लस है तो इंक्रीज कहलाएगा, घटेगा तो माइनस करेंगे। चलिए इसी तरह से एक अगला क्वेश्चन देख लेते हैं तो फिर ये ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। चलिए पहले इसे हम लोग मिटा देते हैं। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, जैसे दिया है चावल के मूल्य में चालीस परसेंट की वृद्धि हो जाती है जिससे खपत दस परसेंट बढ़ जाता है, तो खर्च पर क्या प्रभाव पड़ा। देखिए इस बार क्या दिया है, बोला है कि चावल के मूल्य में चालीस परसेंट की वृद्धि, प्राइस क्या हुआ, चालीस परसेंट बढ़ गया, जिससे खपत दस परसेंट बढ़ जाता है। कंजम्पशन क्या हुआ, ये भी दस परसेंट बढ़ जाता है। तो हमसे पूछा कि बताइए एक्सपेंडिचर पर क्या इफेक्ट पड़ा।
ध्यान दीजिए, हम बोले कि देखिए जो तरीका हम लोग अभी सीखे हैं, मतलब कि जो वन लाइन में बनाए, रेशियोज बनाए, वो तो बना ही सकते हैं, लेकिन क्या इसमें हम लगा सकते हैं? तो हम देखें कि इसके लिए दो कंडीशन फॉलो करना चाहिए। Percentage वैल्यू सिंपल होना चाहिए, सिंपल है। टोटल पूछा जाना चाहिए, टोटल ही पूछ रहा है, तो डायरेक्ट फार्मूला यूज कर लेंगे। फार्मूला लगाएंगे, पहला बढ़ रहा यानी कि प्लस चालीस, दूसरा वाला भी देखिए, दूसरा वाला भी क्या हो रहा, बढ़ रहा है, यानी कि ये क्या हो जाएगा, प्लस दस। पहला वाला बढ़ रहा है यानी कि प्लस चालीस गुना बढ़ रहा प्लस दस बटा में सौ। सॉल्व करेंगे, एक जीरो ये एक जीरो खत्म, ये एक जीरो से एक जीरो खत्म, तो चालीस प्लस दस पचास प्लस इंटू प्लस प्लस, तो चार गुना एक कितना हो जाएगा, चार, तो पचास प्लस चार कितना हो जाएगा, चौवन परसेंट। आगे कुछ नहीं यानी कि प्लस है, और प्लस जब भी हो तो प्लस में क्या कहलाएगा, इंक्रीज, यानी कि बढ़ेगा। माइनस आता तो क्या कहलाता, डिक्रीज। चलिए और देखते हैं अगला क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दिया हुआ है वस्तु के मूल्य में तैंतीस होल एक बटा तीन परसेंट की वृद्धि हो जाती है, जिससे खपत में साढ़े बारह परसेंट की कमी आ जाती है, तो खर्च पर क्या प्रभाव पड़ा, हमसे पूछा है एक्सपेंडिचर। चलिए देखिए क्वेश्चन बोला है कि वस्तु के मूल्य में तैंतीस होल एक बटा तीन परसेंट की वृद्धि, प्राइस क्या हुआ, तैंतीस होल एक बटा तीन परसेंट बढ़ गया, जिससे खपत साढ़े बारह परसेंट कमी आ जाती है। कंजम्पशन में साढ़े बारह परसेंट का कमी हो गया। पूछा कि एक्सपेंडिचर पर क्या इफेक्ट पड़ेगा। चलिए सबसे पहले देखिए कि क्या इसको हम लोग एक्स वाई वाला फार्मूला से बना सकते हैं, क्या इस फार्मूला से हम लोग बना सकते हैं। तो हम बोले कि इसको बनाने के लिए दो कंडीशन फॉलो करना चाहिए। पहला, percentage वैल्यू सिंपल हो, तो क्या सिंपल दिख रहा, सिंपल नहीं है। सिंपल नहीं है तो फिर इस तरीका से हम लोग यूज नहीं करेंगे। अच्छा, इस तरीका से नहीं बनाएंगे तो फिर कैसे बनाएंगे, हम लोग तरीका बहुत सारा है, हम लोग इसका तो बहुत सारा मेथड पढ़े हैं। जैसे अगर इसको सॉल्व करेंगे, अब देखिए अब इसको हम सॉल्व करना सिखा चुके हैं, अब इसे हम लोग डायरेक्ट वैल्यू लिखेंगे। जब इसको सॉल्व करेंगे तो इसका वैल्यू आ जाएगा वन बाई थ्री, और जब इसको सॉल्व करेंगे तो इसका वैल्यू आ जाएगा वन बाई एट। अगर इसको सॉल्व करने में कहीं दिक्कत हो रहा तो पहला क्लास का जो हम लोग बेसिक वीडियो पर देखे हैं उसको जा करके आप लोग देख लीजिए, वहाँ हम लोग ये सब सब सीख चुके हैं। इसको सॉल्व करेंगे तो ये वन बाई थ्री, इसको सॉल्व करेंगे तो वन बाई एट। अब लगाइए प्राइस इंटू कंजम्पशन बराबर एक्सपेंडिचर, नीचे लिखते हैं पुराना, ऊपर लिखते हैं नया। प्राइस अगर देखें तो प्राइस क्या है, पहले तीन था एक बढ़ गया, मतलब तीन था एक बढ़ जाएगा, कितना हो जाएगा चार, नीचे पुराना ऊपर नया। प्राइस के बाद कंजम्पशन, कंजम्पशन को अगर देखें तो पहले एट था, एक का क्या हो गया डिक्रीज, यानी कि पहले आठ था, एक का कमी आ जाएगा तो कितना हो जाएगा सात।
इक्वल टू एक्सपेंडिचर। हम बोले एक्सपेंडिचर नहीं पता तो मान लिए पहले वाला सौ और अभी का नहीं पता, नहीं पता तो एक्स, प्राइस इंटू कंजम्पशन बराबर एक्सपेंडिचर, नीचे पुराना ऊपर नया। सॉल्व करेंगे यहाँ से तो ये कट जाएगा चार से, चार दूना आठ, ये काटेंगे तो ये दो से कट जाएगा, कितना बार में दो से ये कट जाएगा पचास, तो ये पचास इधर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, कितना हो जाएगा तो सात पचे पैंतीस, तीन सौ पचास बटा में तीन, ये आ गया एक्स का वैल्यू। यहाँ से सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा तीन इकाई तीन, फिर से तीन इकाई तीन बचा दो, यानी तीन छः अट्ठारह बचा दो बटा तीन, इतना आ जाएगा। एक्स का वैल्यू कितना आ जाएगा एक सौ सोलह होल दो बटा तीन। अब ध्यान दीजिए, हमने पहले कितना था खर्च जो है एक्सपेंडिचर जो माने पहले कितना मानने सौ, और अभी कितना है एक्स, पहले सौ था अब एक्स हो गया, और एक्स का वैल्यू कितना है एक सौ सोलह होल दो बटा तीन, मतलब पहले जो चीज़ सौ था अब कितना हो गया एक सौ सोलह होल दो बटा तीन। इसका मतलब है कि ये सौ से ज़्यादा हो गया, तो सौ से कितना ज़्यादा हुआ तो हम बोले पहले सौ था अब हो गया एक सौ सोलह होल दो बटा तीन, यानी कितना ज़्यादा हो गया तो बोलेंगे सोलह होल दो बटा तीन परसेंट, ये क्या हो गया ज़्यादा हो गया, सोलह होल दो बटा तीन परसेंट क्या हो जाएगा इंक्रीज हो जाएगा, बढ़ जाएगा। चलिए इसका एक और तरीका हम लोग जो रेशियो मेथड पढ़े हैं, ये एक्स वाइज तो बनेगा नहीं, ये तो हम लोग समझ चुके हैं कि क्यों नहीं बनेगा। अगर हम लोग रेशियो से बनाते हैं तो प्राइस, प्राइस कितना हुआ है तो बोलेंगे पहले तीन था बढ़ गया, यानी तीन से अगर एक बढ़ जाएगा तो कितना हो जाएगा चार। कंजम्पशन पहले आठ था और अब क्या हुआ एक घट गया, एक क्या हुआ घट गया, घट जाएगा तो कितना हो जाएगा सात। हम लोग जानते हैं प्राइस इंटू कंजम्पशन बराबर एक्सपेंडिचर। सॉल्व करेंगे तो तीन अठे चौबीस, चार सते अट्ठाईस, पहले एक्सपेंडिचर चौबीस था अब कितना हो गया अट्ठाईस, तो कितना ज़्यादा हो गया चार ज़्यादा हो गया, कितना में से चौबीस, चौबीस में से चौबीस था अट्ठाईस हो गया, कितना ज़्यादा हुआ चार, और कितना में से चौबीस में से चौबीस को लिखेंगे नीचे। हम देखिए ये फ्रैक्शन है, इसे परसेंट में बदलने के लिए क्या करते हैं सौ से गुना करते हैं, सिंबल लगाते हैं, चार से काट देंगे, चार छः चौबीस, छः से जब सौ को भाग देंगे, दो से काट दीजिए इसको, दो तिया छः, दो से ये पचास, पचास को जब तीन से भाग दे देंगे तो कितना जाएगा सोलह होल दो बटा तीन परसेंट। और देखिए ये चौबीस से अट्ठाईस हुआ मतलब ज़्यादा हो रहा, तो percentage क्या हो जाएगा इंक्रीज, यानी कि बढ़ जाएगा। क्लियर है। चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दिया है वस्तु के मूल्य में बीस परसेंट की वृद्धि हो जाती है। एक व्यक्ति पहले साठ के जी वस्तु खरीदता था तो आज उतना ही पैसा में कितना के जी वस्तु खरीदेगा। क्वेश्चन क्या दिया है, बोला कि वस्तु के मूल्य में बीस परसेंट की वृद्धि हो जाती है, प्राइस बीस परसेंट बढ़ जाता है, वस्तु के मूल्य में बीस परसेंट की वृद्धि हो जाती है। एक व्यक्ति पहले साठ के जी वस्तु खरीदता था, यानी जो कंजम्पशन दिया है इनिशियल का, शुरुआत का दिया है कि पहले वह पहले वह साठ के जी वस्तु खरीदता था, तो प्रेजेंट में, वर्तमान में वह कितना के जी खरीदेगा। और एक्सपेंडिचर के बारे में बोला है कि उतना ही पैसा में, यानी कि एक्सपेंडिचर में कोई चेंज नहीं हुआ है, no change in expenditure. Question में क्या बोला कि दाम बीस परसेंट बढ़ गया, प्राइस बीस परसेंट बढ़ गया, खपत जो है इनिशियल कंजम्पशन उसका साठ के जी था, तो प्रेजेंट में उसका कंजम्पशन क्या होगा यदि खर्च में कोई चेंज ना हो। बोला कि आज उतने ही पैसा में, उतने ही पैसा कहने का मतलब कि जितना पहले खर्च करता था। बोला कि दाम बीस परसेंट बढ़ गया, पहले साठ के जी वस्तु खरीदता था तो आज उतने ही पैसा में कितना के जी खरीदेगा। उतने ही पैसा कहने का मतलब यहाँ पे एक्सपेंडिचर जो है इसमें कोई चेंज नहीं हुआ है। चलिए बनाते हैं इसको, प्राइस इंटू कंजम्पशन बराबर एक्सपेंडिचर, नीचे लिखेंगे पुराना वाला, ऊपर लिखेंगे नया वाला। प्राइस अगर देखें तो बीस परसेंट बढ़ गया, मतलब पहले यदि सौ था बीस परसेंट बढ़ जाएगा, कितना हो जाएगा एक सौ बीस। प्राइस इंटू कंजम्पशन, अच्छा कंजम्पशन नीचे लिखते हैं पुराना वाला, ऊपर लिखते हैं नया वाला। तो देखिए इनिशियल कंजम्पशन दिया हुआ है और प्रेजेंट का पूछा है, मतलब इनिशियल वाला क्या है, पुराना वाला है, पुराना वाला कहाँ लिखेंगे नीचे, और प्रेजेंट यानी वर्तमान का नहीं पता, नहीं पता तो एक्स। प्राइस क्या हुआ बीस परसेंट बढ़ गया, पहले सौ था बीस परसेंट बढ़ गया एक सौ बीस। खपत के बारे में, कंजम्पशन के बारे में पहले वाला दिया हुआ कि शुरुआत का कितना था साठ के जी, बताइए वर्तमान में कितना, वर्तमान में नहीं पता तो एक्स। और एक्सपेंडिचर में बोला कोई चेंज नहीं हुआ, यानी कि यदि पहले सौ है तो अभी भी सौ ही रहेगा। प्राइस इंटू कंजम्पशन बराबर एक्सपेंडिचर, नीचे लिखते हैं पुराना वाला, ऊपर लिखते हैं नया वाला। सॉल्व करेंगे तो ये सौ से सौ खत्म हो जाएगा, साठ से काटेंगे तो साठ दूना एक सौ बीस, ये दो से कट जाएगा पचास बार में, तो x बराबर कितना आ जाएगा, तो x बराबर आ जाएगा पचास के जी। यानी कि वर्तमान में वह कितना के जी परचेज कर रहा, तो बोलेंगे पचास के जी। हमसे सिर्फ यही पूछा है कि बताइए वर्तमान में वह कितना के जी खरीदेगा, कितना कितना के जी खरीदेगा, पचास के जी। यदि मान लीजिए पूछ लेता कि बताइए वो पहले से कितना के जी कम कर दिया, तो बोलते पहले साठ के जी खरीदता था, आज पचास के जी खरीद रहा, तो साठ से पचास हो गया, इसका मतलब दस के जी का कमी हो गया। चलिए देखते हैं इसको अगर हम लोग बनाते हैं रेशियो मेथड से, रेशियो से अगर बनाएंगे तो हम बोले बीस परसेंट, बीस परसेंट को क्या करेंगे, बीस परसेंट यानी कि वन बाई फाइव, यानी कि प्राइस क्या हुआ, तो बोलेंगे प्राइस पहले पाँच था, अब कितना हो जाएगा, बढ़ गया तो छः, तो कंजम्पशन क्या हो जाएगा। देखिए हम पढ़े हैं कि जब भी एक्सपेंडिचर में कोई चेंज ना हो, जब एक्सपेंडिचर मेरा कांस्टेंट हो तो प्राइस का उल्टा हो जाता है कंजम्पशन, यानी कि ये पाँच से अगर छः होता है तो इसका उल्टा हो जाता है, यानी कि छः से क्या हो जाएगा पाँच। तो ये है हम लोग का इनिशियल यानी कि पहले वाला, और ये है प्रेजेंट का। हम बोले इनिशियल वाला हम लोग को दिया है रेशियो में छः, लेकिन एक्चुअल में कितना दिया है, तो इनिशियल वाला दिया है साठ के जी, मतलब जो पहले का छः दिख रहा है रेशियो में, एक्चुअल में वो है साठ के जी। तो पूछा प्रेजेंट वाला, तो ये है प्रेजेंट का, तो प्रेजेंट वाला पाँच बराबर कितना के जी, तो साठ गुना पाँच डिवाइड बाय छः, छः से इसको काट देंगे दस बार में कितना जाएगा, दस पच्चीस पचास के जी। तो वर्तमान में वह कितना के जी खा रहा है, पचास के जी। चलिए ऐसा ही एक क्वेश्चन और देख लेते हैं। चलिए क्वेश्चन दिया हुआ है, बोला चावल के मूल्य में चालीस परसेंट की कमी हो जाती है, एक व्यक्ति का खर्च बीस परसेंट बढ़ जाता है, पहले वह पचास के जी चावल खरीदता था तो अब वह कितना के जी चावल खरीदेगा। चलिए क्वेश्चन क्या दिया है, बोला चावल के मूल्य में चालीस परसेंट की कमी हो जाती है, प्राइस क्या हुआ, तो प्राइस चालीस परसेंट डिक्रीज हो गया यानी कि कमी हो गया। बोला एक व्यक्ति चावल के मूल्य में चालीस परसेंट की कमी हो जाती है, एक व्यक्ति का खर्च बीस परसेंट बढ़ जाता है। ये जो देखिए खर्च इस बार दिया, खर्च कितना हुआ, तो बोला खर्च बीस परसेंट बढ़ जाता है। आगे दिया है कि पहले वह पचास के जी चावल खरीदता था, यानी कि इनिशियल वाला कंजम्पशन दिया है कितना, पचास के जी, कि पहले वह पचास के जी चावल खरीदता था तो वर्तमान में अब वह कितना के जी खरीदेगा। इस बार हम लोग को प्राइस भी दिया है, कंजम्पशन पुराना वाला दिया हुआ है, एक्सपेंडिचर बीस परसेंट बढ़ गया और पूछा कि बताइए प्रेजेंट में कितना केजी खरीदेगा। सॉल्व करेंगे, प्राइस इंटू कंजम्पशन बराबर एक्सपेंडिचर, नीचे लिखते हैं पुराना, ऊपर लिखते हैं नया। तो प्राइस क्या हुआ, चालीस परसेंट कम हो गया, मतलब पहले यदि सौ था, चालीस परसेंट कम, चालीस परसेंट कम हो जाएगा तो कितना हो जाएगा, साठ। कंजम्पशन देखिए नीचे लिखेंगे पुराना वाला, पुराना वाला कंजम्पशन दिया हुआ है कितना है, पचास के जी, नया वाला नहीं पता, नहीं पता तो एक्स, और एक्सपेंडिचर बीस परसेंट बढ़ गया, मतलब पहले यदि सौ था, बीस परसेंट बढ़ जाएगा तो कितना हो जाएगा, एक सौ बीस। प्राइस इंटू कंजम्पशन बराबर एक्सपेंडिचर, नीचे पुराना ऊपर नया। सॉल्व करेंगे तो ये हंड्रेड से ये हंड्रेड ख़त्म, साठ से काटेंगे तो साठ दूना एक सौ बीस और ये पचास उधर चला जाएगा तो एक्स बराबर कितना आ जाएगा, पचास गुना दो सौ के जी। यानी कि वर्तमान में वह कितना केजी खरीद रहा, तो वर्तमान में खरीद रहा सौ के जी।